हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन। एक बार फिर से welcome है आप सभी का अपने इस YouTube channel Regnaar nursing classes में। तो डियर नर्सिंग कैंडिडेट्स, आज की क्लास बड़ी ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। अब ये जो दस दिन की क्लासेस रहेंगी भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी आप सभी के लिए, तो कोई भी बच्चा मिस ना करे। एंड अगर आप ये टेन डेज़ को और भी ज़्यादा हेल्पफुल बनाना चाहते हो, चाहते हो कि मैम दस दिन में हम अपनी तरफ से कोई कसर ना डालें, तो आपको सबको पता है भाई सिक्स नाइन नाइन में अपना चल रहा है only M C Q batch and test series के साथ में। तो अभी भी आप लोगों के पास टाइम है, आप लोगों के सामने मैंने पोस्टर शेयर ऑलरेडी किया हुआ है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं भाई बैच को only in six nine nine last minute quick revision के लिए। तो देखिएगा भाई, यहाँ पे एक क्वेश्चन था जो कि मैंने डाला था और वो क्वेश्चन रिपीट हो चुका है at least five times in BFUHS। ये ऐसा क्वेश्चन है जो पांच बार बाबा फरीदकोट यूनिवर्सिटी के थ्रू रिपीट करवाया जा चुका है। हर बार कभी आप पेपर दे के आओ उसका आपको ये क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप ट्यूटर का पेपर देना, चाहे आप नर्सिंग ऑफिसर का पेपर देना, आपको ये क्वेश्चन मिलने ही वाला है। तो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा और आगे बढ़ते हैं नए क्वेश्चंस के साथ। मैंने बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पे आप लोगों के लिए प्रिपेयर किए हैं ताकि आप लोग अपना एग्जाम में हंड्रेड परसेंट सिक्योर कर पाएँ। बैच वाले स्टूडेंट्स को मैंने करवा दिया है, so answer will be fanning soiled linens. ठीक है, आपको पूछा गया था कि कौन सा एक्शन लेना है जो अवॉइड करना है, सॉरी, ताकि आप कॉन्टेमिनेशन ना होने दो इन्वायरमेंट के अंदर जब आप क्या कर रहे हो वही बेड मेकिंग कर रहे हो। तो बेड मेकिंग करते टाइम कौन सा ऐसा एक्शन परफॉर्म नहीं करना है, तो फैनिंग the soiled linens ये परफॉर्म नहीं करना है, समझा दिया था मैंने आपको अच्छे से। चलिएगा अगला क्वेश्चन था, हमने कहाँ तक कर लिए थे भाई, अनऑक्यूपाइड बेड और ऑक्यूपाइड बेड हो गया था, ये क्वेश्चन भी हो चुका है। अगला क्वेश्चन है भाई, एक नर्स है should follow which of the following precaution when changing the soiled linen. पहले मैंने अनसॉइल्ड लिनन को बताया था आपको कि बेड मेकिंग कैसे करना है, जो हमने ऐप में ऑलरेडी कर लिया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोइल्ड लिनन है और risk of micro organism transmission को रोकने के लिए आप क्या करेंगे, what will you do, आप क्या करने वाले हैं सोइल्ड लिनन से प्रिवेंट कर इन्फेक्शन ट्रांसमिशन को प्रिवेंट करने के लिए। सो, आप हैंड हाइजीन मेंटेन करेंगे, वियर क्लीन ग्लव्स को डालेंगे, roll the soiled linen outside the bottom sheet, bottom sheet से उतार के फिर सोइल्ड लिनन को समेटेंगे। नेक्स्ट है भाई, fresh linen should be placed over the foot end of the bed, कि फ्रेश लिनन जो आएगा ना उसको फुट हैंड साइड में रखेंगे बेड के। कहाँ पे रखेंगे भाई, फुट हैंड साइड में रखेंगे मैम या फिर होल्ड करेंगे सोल्ड लिनन को away from the uniform and उसको कहाँ पे रख देंगे? फ्लोर पे रख देंगे। कहाँ पे रख देंगे भाई? फ्लोर पे रख देंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी। इसने बोला कि आउटसाइड the bottom sheet उसको निकालेंगे, फिर हम उसको रोल करेंगे। हैंड हाइजीन सबसे इंपॉर्टेंट है। रिस्क ऑफ ट्रांसमिशन प्रिवेंट करना है आपको, ठीक है। तो क्या करोगे भाई, आप हैंड हाइजीन मेंटेन करोगे, स्टैंडर्ड हैंड हाइजीन, और यही सबसे बेस्ट प्रिवेंटिव मेथड है। कभी भी यहाँ पे बोला गया है कि आउटसाइड the bottom sheet आप क्या करोगे, रोल ऑन करोगे। Inside the bottom sheet, bottom sheet के अंदर ही रोल करोगे और अपनी यूनिफॉर्म से दूर रखोगे, और जो लॉन्ड्री बैग आता है उसके ऊपर रखेंगे, ना कि फ्लोर के ऊपर। इसने बोला ना hold the soiled linen away from place on it the floor. Floor पे रखेंगे तो सोल्ड लिनन तो फर्श को भी गंदा कर देगा, कर देगा कि नहीं भाई? कर देगा मैम। सो that's why हम क्या करेंगे भाई, उसको सोल्ड लिनन को यूनिफॉर्म से दूर रखेंगे और फ्लोर पे नहीं रखेंगे। किस पे रखेंगे भाई? लॉन्ड्री बैग में रखेंगे। Fresh linen on the client's chair और ओवर बेड टेबल। पेशेंट के लिए जो फ्रेश लिनन लेके आएँगे फुट हैंड साइड में नहीं रखेंगे या दूसरे किसी पेशेंट का बेड भी यूज नहीं करेंगे। क्या नहीं करेंगे भाई? दूसरे किसी पेशेंट का बेड भी यूज नहीं करेंगे। और साथ में हम लोग जो सोल्ड लिनन है उसको भी क्या करेंगे भाई, किसी चेयर पे रखेंगे या ऐसा बेड जो कि खाली हो उस पे रखेंगे, ठीक है ना, ना कि किसी दूसरे पेशेंट के बेड पे या फिर पेशेंट के ही फुट हैंड साइड पे नहीं रखेंगे। ये बात याद रखिएगा। I think आपको एग्जाम में जो आज मैंने फंडामेंटल्स के आप लोगों को क्वेश्चन करवाए थे, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ आज की क्लास से चार क्वेश्चन पक्का आएँगे, ठीक है। अभी भी टाइम है आप लोगों के पास। जो एमसीक्यू क्लासेस आपकी ऐप में चल रही हैं और यूट्यूब पे चल रही हैं भाई, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी आपकी लाइफ में। गवर्नमेंट जॉब के लिए जो आप एग्ज़ाम दे के आने वाले हो अभी, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेंगी। What should a nurse do when her sterile field made with sterile cloth and paper become wet? Nurse को क्या करना चाहिए जब उसका जो स्टेराइल फील्ड था, जो उसने स्टेराइल क्लॉथ और पेपर के साथ में बनाया था, अगर वो गीला हो जाए, वेट हो जाए, so what will you do? आप क्या करेंगे?
Clean the area with the dry gauze, dry gauze का यूज करेंगे उसको क्लीन करने के लिए। नेक्स्ट है कवर कर देंगे एरिया को यूजिंग स्पंज, स्पंज का यूज करके। नेक्स्ट है भाई आप कंसीडर करेंगे कि ये कॉन्टेमिनेटेड हो गया है। नेक्स्ट है कंसीडर करेंगे कि ये स्टेराइल है। तो भाई जब वो स्टेराइल क्लॉथ है, पेपर है, अगर वो गीला हो गया है it means वो कॉन्टेमिनेटेड है। It means वो क्या है भाई, कॉन्टेमिनेटेड है, ठीक है ना। Very good. अगला क्वेश्चन है, एक बार शेयर कर दो भाई दिल से, अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो एक बार दिल से दिल लगा के शेयर कर दो, एक शेयर, ठीक है। What would be the primary objective of aseptic technique? Aseptic technique जो आप फॉलो करते हो उसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या होता है? And the procedure followed by the nurse in her working area. Primary क्या ऑब्जेक्टिव होता है कि आप एसेप्टिक टेक्निक को यूज करते हो एंड प्रोसीजर फॉलो करते हो अपने वर्किंग एरिया के अंदर, ताकि हेल्थ केयर वर्कर को प्रोटेक्ट कर पाओ। नेक्स्ट है for the safety of patient, patient की सेफ्टी के लिए, या restrict and get rid of micro organism, या फिर नर्स एंड पेशेंट दोनों को प्रोटेक्ट कर पाओ इसलिए। Very good. तो भाई देखिएगा हमारा जो मेन पर्पस होता है वो होता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या कर पाएँ, दूर रख पाएँ हमारे स्टेराइल एरिया से, ठीक है। इसीलिए हम क्या करते हैं, एसेप्टिक टेक्निक को फॉलो करते हैं। अगला क्वेश्चन है the primary purpose of a patient record. Patient का जो रिकॉर्ड बनाया जाता है उसका प्राइमरी पर्पस क्या है? What is the primary purpose of patient record? Patient का जो रिकॉर्ड रखते हैं हम उसका प्राइमरी पर्पस क्या है? First of all ma'am education देना, रिसर्च करवाने के लिए, कम्युनिकेशन के लिए, फंडिंग दिलवाने के लिए। What is the primary purpose? Primary purpose क्या है पेशेंट के रिकॉर्ड्स मेंटेन करने का?
कम्युनिकेशन, रिसर्च। तो भाई सबसे इम्पोर्टेंट है कम्युनिकेशन। सबसे इम्पोर्टेंट पर्पस क्या है भाई? कम्युनिकेशन, ताकि आपको बार बार क्या ना करना पड़े, किसी से पूछना ना पड़े, ठीक है ना। ऐसा कम्युनिकेशन, क्योंकि पेशेंट की केयर है तो पेशेंट केयर नीडेड होगी भाई, ठीक है ना। और पेशेंट केयर में अगर आपने पेशेंट का क्या नहीं किया, रिकॉर्ड ही मेंटेन नहीं किया है, तो कैसे पता चलेगा कि पेशेंट की एक्चुअल प्रॉब्लम क्या थी। विच ऑफ द फॉलोइंग आपसे पूछा गया है कौन सा इनमें से रिकॉर्ड ऐसा है जो शॉर्ट एंड ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन देता है किसी भी इवेंट की, इंसिडेंट की। ऐसा रिकॉर्ड जो कि शॉर्ट एंड ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन देता है इंसिडेंट की और इवेंट की, जो कि इम्पोर्टेंट होता है, तो उसको एडमिशन रिकॉर्ड बोलते हैं, उसको एंटी एंडोटल रिकॉर्ड बोलते हैं। नेक्स्ट है भाई ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड या चेकलिस्ट बोलते हैं, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बोलते हैं। आंसर फटाफट। तो ये भाई <coughs> वेरी गुड, तो इसको बोला जाता है मैम एनेक्डोटल रिकॉर्ड, जिसके अंदर क्या किया जाता है, जो पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन होता है, objective short and observed description होता है। ये कैसा है, बाय ऑब्जर्वेशन किया जाता है, जैसे एक ऑब्जर्वर करता है, ठीक है। तो ये नरेटिव टेक्निक होती है जिसमें क्या करेंगे हम लोग, जैसे कोई भी चाइल्ड है, ठीक है, उसकी डेवलपमेंट देखनी है, तो आप क्या कर रहे हो भाई, उसको ऑब्जर्व कर रहे हो। और ज़्यादातर जैसे आपके जो टीचर्स हैं वो आपका रिकॉर्ड रखते हैं, आपका टेस्ट लिया जाता है, आपको ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। आपके क्लास इंचार्ज को पता होता है ना कि ये बच्चा कैसा है, तो वो कैसे पता चलता है, बाय ऑब्जर्वेशन, बाय जो शॉर्ट इंसिडेंट्स होते हैं उनका रिकॉर्ड वो अपने पास रखता है, जिससे उसको पता चलता है। All of the following are the principle of record writing. Record writing के कौन कौन से प्रिंसिपल है? पहला है यूज स्टैंडर्ड एब्रीवेशन यूज करनी चाहिए, डाटा रिडन होना चाहिए। नेक्स्ट है भाई एक्यूरेट होना चाहिए। अच्छा यहाँ पे दो ऑप्शन एक साथ रिपीट हो गए हैं, यहाँ पे लिखिएगा भाई एरर फ्री होना चाहिए, ऑप्शन बी कन्वर्ट कर लो, एरर फ्री होना चाहिए, सिवाय एक के। कौन सा एक प्रिंसिपल नहीं है डाटा रिकॉर्ड करने का?
एंड भाई आज एस जी पी जी आई का रिजल्ट आया है, जिन भी कैंडिडेट्स ने अच्छा स्कोर किया है उन सबको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस। ठीक है, अभी आप लोगों की फाइनल लिस्ट आएगी, जैसे भी आपका डीवी वगैरह होगा। एस जी पी जी आई का जो रिजल्ट आया है, जिन भी बच्चों ने अच्छा स्कोर किया है, मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस। ठीक है, थोड़ा बिजी रहने की वजह से आपसे इस बारे में बात नहीं हो पाई। सो बस अब आगे जो BFUHS का एग्जाम होने वाला है, नॉर्सेट मेंस का रिजल्ट आने वाला है, एंड we are waiting, ठीक है, कि हमारे एम्स के नए नर्सिंग ऑफिसर्स का नाम जल्दी ही उस लिस्ट में होगा। फिर BFUHS वालों की बारी है। ये सारी चीज़ें मैं आपको मोटिवेट करने के लिए बोल रही हूँ, ठीक है ना, ताकि आप भी ये सोच के पढ़ाई करो कि अग जो अब अगला नंबर होगा ना वो मेरा होगा, ऐसे सोचना है। तो मैम डाटा रिडंडेंसी क्या होता है? देखो भाई, स्टैंडर्ड एब्रीवेशन का यूज़ करते हैं, जैसे डॉक्टर लिखता है A C, T D S, B D, O D S, ठीक है ना। एरर फ्री होना चाहिए, वो एक्यूरेट होना चाहिए। डाटा रिडंडेंसी क्या होता है? तो ये जब होता है जब एक जगह पे सेम ही डाटा मल्टीपल जगह पे आप स्टोर कर लेते हो, मतलब री मतलब दोबारा से, जब सेम डाटा अलग अलग जगह पे, यहाँ पे भी, इस स्टोर में भी, इस स्टोर में भी, इस स्टोर में भी, अलग अलग जगह पे सेम ही डाटा कन्वे हो जाए किसी टेक्निकल प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, तो इसको बोलते हैं डाटा रिडंडेंसी। तो भाई वो गलत था। What is the primary purpose of incident report? Incident report का प्राइमरी पर्पस क्या होता है? रिस्क आइडेंटिफाई करना, स्टाफ का इवैल्यूएशन करना, डिसिप्लिनरी एक्शन लेना या ऑडियो टेप रिपोर्ट रखना। तो भाई ये होता है रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए। किसके लिए भाई? किसी भी टाइप के रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए हम मेंटेन करते हैं इंसिडेंट रिकॉर्ड। तो इसमें जो पर्सन की यूनिक आईडी है वो भी होती है मैम, इसमें पूरा डाटा एंड डॉक्यूमेंटेशन होता है जो सर्विस इंसिडेंट होता है उसके रिगार्डिंग, कब उसका रजिस्ट्रेशन हुआ, कब क्लोजर हुआ, कौन सा इंसिडेंट हैपेंड हुआ था, कब हुआ था, सारी चीज़ें मेंटेन होती हैं। अगला है भाई, एक नर्सिंग ऑफिसर है, वो डेवलप कर रहा था एक एजुकेशन प्लान एक क्लाइंट के लिए जो कि हाइपरटेंशन का है। Which of the following long term, इनमें से कौन सा लॉन्ग टर्म गोल होगा जो कि मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा नर्सिंग ऑफिसर के लिए कि वो इम्फेसाइज करे क्लाइंट को।
नर्सिंग ऑफिसर एक एजुकेशन प्लान डेवलप कर रहा था किसके लिए भाई? हाइपरटेंशन के क्लाइंट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा लॉन्ग टर्म, इनमें से कौन सा एक लॉन्ग टर्म गोल है जो कि मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा नर्सिंग ऑफिसर के लिए कि वो इम्फेसाइज करे अपने क्लाइंट को। एक नर्सिंग ऑफिसर क्या कर रहा था, एजुकेशन प्लान क्रिएट कर रहा था हाइपरटेंशन के मरीज के लिए। तो आपको बताना है लॉन्ग टर्म गोल क्या होगा जो नर्सिंग ऑफिसर लेगा हाइपरटेंसिव पेशेंट के लिए। तो वो एक limits, develop a plan to limit stress, stress को कम करने के लिए वो एक प्लान जनरेट करेगा। नेक्स्ट है पार्टिसिपेट करेगा वेट रिडक्शन प्रोग्राम के अंदर, ठीक है ना। पेशेंट का क्या करवाएगा भाई, वेट रिडक्शन करवाएगा। अगला है वो क्या करेगा, एडमिनिस्टर करेगा पेन मेडिकेशन। क्या करेगा भाई, पेन मेडिकेशन देगा पेशेंट को। अगला है चेंज करेगा pain medication periodically to avoid drug tolerance. Patient को कहीं ड्रग टॉलरेंस ना हो जाए इसीलिए वो क्या करेगा भाई, ड्रग को चेंज करेगा। जो मेडिकेशन डॉक्टर ने उसके लिए लिखी थी उसको वो क्या कर देगा, चेंज कर देगा। तो भाई आप तो दवाइयाँ चेंज नहीं कर सकते, ठीक है ना। Administer pain medication as soon as client request. Hypertension में कौन सा पेन होगा, तो लॉन्ग टर्म गोल पूछा है, लॉन्ग टर्म में आपको करवाना पड़ेगा वेट रिडक्शन। क्या करवाना पड़ेगा भाई आपको, वेट रिडक्शन करवाना पड़ेगा पेशेंट से, क्योंकि आपको पता है हाइपरटेंशन का एक कारण ओबेसिटी भी है। तो ओबेसिटी एक कारण होता है जिससे क्या होगा, पेशेंट का वेट जो है वो होगा, तो आप उसको क्या करवाओ, रिड्यूस करवाओ। अगला क्वेश्चन है, there are a number of risk factor associated with coronary artery disease. यहाँ पे बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स हैं जो कि कैड कोज करते हैं, कोरोनरी आर्टरी डिजीज कोज करते हैं। कौन सा फॉलोइंग एक मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर है, इनमें से कौन सा एक मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर है? तो कौन सा है भाई, ओबेसिटी, हेरिडिटरी या जेंडर या एज। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आप ओबेसिटी को चेंज कर सकते हो, मॉडिफिएबल ही पूछा है तो मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर होगा जिसको आप चेंज कर सकते हो, लेकिन हेरिडिटरी, जेंडर, एज को आप चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एंड आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भाई, जो भी बच्चे अभी एग्जाम दे के आने वाले हैं, ठीक है, कल आप सभी को पता है वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे है, दस अक्टूबर है कल, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है। तो कल आप लोगों के लिए Regnaar Nursing classes, क्योंकि ज़्यादातर हमारी जो अभी यंगर एज है, आपकी जो एज है या आपसे थोड़े से बड़े हैं, ठीक है ना, आप अडल्टहुड में हो अभी, तो आपकी लाइफ में बहुत सारी सिचुएशंस ऐसी हैं जो anxiety, stress and depression cause करती हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम की टेंशन, और जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो उस टाइम पे क्या होता है भाई, एनजाइटी के कारण काफ़ी सारे क्वेश्चंस गलत करते हैं मैम, फैमिलियल प्रॉब्लम्स, ठीक है, स्टडी में लॉस, या फिर बार बार जो सिलेक्शन से आप रह जाते हो उसका स्ट्रेस, तो आप आने वाले एग्ज़ाम में भी काफ़ी सारा हेल्पफुल रहेगा। दस अक्टूबर को होगा आपका जो ये सेमिनार है। ओनली फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे इसके चार्जेस रखे गए हैं। ओनली फिफ्टी रुपीज़ में आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आज ही नंबर आप लोगों को दिया हुआ है, यहाँ पे मैसेज करके आप अपना जो सीट नंबर है, ठीक है ना, ऑनलाइन रहेगा सेमिनार, कौन सी ऐप पे होगा सेमिनार, कैसे होगा, फेस टू फेस इंटरलिंक्ड होंगे आप सभी के साथ में, ठीक है। तो आप लोग मैसेज करके इस व्हाट्सएप नंबर पे फिफ्टी रुपीज़ अपना पे करके नाम मोबाइल नंबर भेज के आज ही रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, ठीक है। कल कोई भी बच्चा रजिस्ट्रेशन ना करवाए क्योंकि कल सेमिनार है, ठीक है। तो कोशिश करना आज आप लोग जो अपनी सीट है अप्रोक्सीमेट इवनिंग टाइम में रहेगा सेमिनार, बाकी आप सब लोगों को मैसेज आ जाएगा, ठीक है भाई। तो ये एक लाइफ चेंजिंग सेमिनार है जो आने वाले आपके लाइफ के लिए भी और के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। अगला क्वेश्चन है भाई यहाँ पे एक 47 ईयर ओल्ड मेल है, एडमिट किया गया है with acute M I, acute M I के साथ में उसको एडमिट किया गया है। He is cold, clammy skin है उसकी, ठीक है। सीवियर सबस्टर्नल चेस्ट पेन हो रहा है, डिस्निया हो रहा है, तो कौन सा फॉलोइंग इंटरवेंशन है जो नर्स इंप्लीमेंट करेगी प्रायोरिटी बेसिस पे? प्रायोरिटी बेसिस पे नर्स क्या करेगी? तो एडमिनिस्टर करेगी एड्रीनालिन इंट्राकार्डियक, नेक्स्ट है अवॉइड करेगी लाइट ब्लैंकेट, नेक्स्ट है प्लेस करेगी पेशेंट को सेमी फाउलर पोजीशन के अंदर, एडमिनिस्टर कर देगी मॉर्फिन आईवी पुश दे देगी। आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या करेगी नर्स इस कंडीशन में पेशेंट को एमआई, पेशेंट किससे सफर कर रहा है भाई? एमआई से। वेरी गुड। तो मैम पेन हो रहा है पेशेंट को, ठीक है, एमआई का पेन हो रहा है, साथ में डिस्निया भी हो रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा मैम मॉर्फिन दे देंगे जो कि पेन रिलीवर है, या फिर एनटीजी नाइट्रोग्लिसरीन का यूज़ करेंगे जो क्या कर देगी हमारे हार्ट की मायोकार्डियल जो सप्लाई है उसको बढ़ा देगी, और सप्लाई बढ़ेगी तो क्या होगा भाई, जो पेन है डिस्निया है वो कम होगा, और साथ में हमें क्या देना है, सेमी फाउलर पोजीशन भी दे देनी है।
ठीक है, सो राइट आंसर सबसे पहले आप क्या करोगे, administer morphine by slow IV push. Slow IV push से क्या दोगे, मॉर्फिन दोगे या नाइट्रोग्लिसरीन दे सकते हो आप, एनटीजी। ठीक है भाई, और सेकंड प्रायोरिटी रहेगी कि आप पोजीशन दे दो। अगला है भाई, ये क्वेश्चन भी आप सबको आया होगा एग्जाम में। लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर हुआ है पेशेंट का, ठीक है, और हाई कैपिलरी वेज प्रेशर देखने को मिल रहा है। फिजिशियन ने ऑर्डर किया है क्या, डोपामिन, डोपामिन ऑर्डर किया है ताकि वेंट्रिकुलर फंक्शन को आप इंप्रूव कर पाओ। ठीक है, the nursing officer will know the medication is working if the patients, nursing officer को पता चलेगा कि मेडिकेशन अपना काम कर रही है। कैसे पता चलेगा? अगर पेशेंट का बीपी बढ़ जाए, कम हो जाए, या फिर कार्डियक इंडेक्स जो है वो फेल हो जाए, या पल्मोनरी कैपिलरी वेज प्रेशर जो है वो बढ़ जाए, कैसे पता चलेगा पेशेंट को, सॉरी नर्सिंग ऑफिसर को कैसे पता चलेगा कि भाई ये जो दवाई आपने दी थी ये काम कर रही है अपना, ठीक है ना, क्या कर रही है दवाई, अपना काम कर रही है। तो दवाई कौन सी दी है भाई, डोपामिन दी है। तो अगर पेशेंट का बीपी राइज हो रहा है तो समझ जाइएगा भाई कि क्या कर रही है ये, क्योंकि ये क्या कर देती है, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी को इंक्रीज करेगी। और अगर कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी इंक्रीज होगी तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा और बीपी भी क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है ना, तो हार्ट रेट बढ़ जाए, बीपी रेज हो जाए तो हमें पता चल जाएगा। मिलते हैं कल की क्लास में, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.